हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूं विशाल देवर्षि और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल TVIDYA PHYSICS। जो भी स्टूडेंट्स CSIR NET, IIT JAM या ग्रेजुएशन में फिजिक्स ऑप्ट किए हैं या फिजिक्स पढ़ना चाहते हैं रिगार्डलेस ऑफ कि वो ग्रेजुएशन में है या नहीं, वो लोग सारे लोग मेरा चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। ठीक है, लास्ट क्लास में देखिए हम लोग गॉस लॉ का एक इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन देख रहे थे कि कैसे हम लोग गॉस लॉ यूज करके electric field डिटरमाइन करते हैं for the given charge distribution. ये काफ़ी इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन था। पहला एप्लीकेशन तो था कि गॉस लॉ से हम लोग इलेक्ट-, इलेक्ट्रिक फ्लक्स कैसे निकालते हैं। सेकेंड एप्लीकेशन था गॉस लॉ से हम लोग electric field कैसे निकालते हैं for the given charge distribution. ये लास्ट क्लास में हम लोगों ने किया था। ठीक है, एक दो केसेस देखा भी था, जैसे हम लोगों ने, अ, लास्ट क्लास में वी सॉ दिस केस, मतलब we found electric field for, uh, uh, uniformly charge sphere, uniformly charge sphere, uniformly charge sphere के लिए electric field निकाला था। और उसके बाद हमने एक क्वेश्चन और किया था, एक ये क्वेश्चन किया था जहाँ पे electric field was, uh, uh, sorry the charge density was depending on R, R पे charge डेंसिटी डिपेंड कर रहा था। दो केस किया था हम लोगों ने, दो केस किया था। एक तो किया था जहाँ रो कांस्टेंट है, जहाँ पे रो इज, uh, कांस्टेंट, और एक केस ये था जहाँ पे rho was depending something like this. ठीक है, दोनों ही केस में जब हम लोग electric field निकाल रहे थे तो हम लोग, अ, जो गॉस लॉ अप्लाई कर रहे थे तो हम लोगों ने दो अजम्पशन लिया था। एक अजम्पशन था कि electric field is function of R only, एक ये अजम्पशन था, और दूसरा अजम्पशन लिया था electric field रेडियल। ठीक है, दो केस किया था, एक में हमारा, अ, charge स्फीयर दिया हुआ था, इसमें रो वाज कांस्टेंट, और दूसरा में क्या था, rho was depending on this, rho was rho naught one minus R by R. तो जब हम लोग गॉस लॉ अप्लाई कर रहे थे, गॉस लॉ अप्लाई कर रहे थे तो गॉस लॉ अप्लाई करते उसमें ये दो चीज़ का हम लोगों ने यूज किया था। एक तो electric field radial, electric field radial जब, अ, अ, अज्यूम किया था तो उसके बाद हमने ई डॉट एन को ई लिख दिया था। जब इंटीग्रल ये सॉल्व कर रहे थे हम लोग, याद करो आप, और नहीं याद है तो एक बार फिर से देख लो वीडियो। ठीक है, इसको हम लोग ई लिख दे रहे थे। ठीक है, और दूसरा हम लोग, अ, अज्यूम किए थे कि electric field is function of R only, क्योंकि E is function of R only, तो हम लोग गॉसियन सरफेस से इसको बाहर, इसको इंटीग्रल से बाहर निकाल के ला रहे थे। तो ये दोनों अजम्पशन का यूज करके हम लोगों ने फ्लक्स को इवेल्युएट किया था। ये दोनों अजम्पशन को यूज करके हमने फ्लक्स को इवेल्युएट किया, किया था। और लास्ट में जाते आते आपको मैंने एक क्वेश्चन, अ, मैं दे के गया था, दैट वाज कि आप कैसे कंक्लूड कर सकते हो कि electric field radial, why I am so sure, क्यों हम इतना श्योर हैं कि electric field रेडियल होगा और दूसरा electric field सिर्फ आर का फंक्शन होगा। ये दोनों इंफॉर्मेशन कहाँ से आ रहा है, from where you are getting this information, ये इंफॉर्मेशन का जेनेसिस क्या है, मतलब कहाँ से ये इंफॉर्मेशन हम लोग कंक्लूड कर रहे हैं कि electric field रेडियल और दूसरा electric field is function of R only, ये सब कहाँ से इंफॉर्मेशन निकल के आ रहा है, ये हम लोगों को देखना। This is what we have to see today. ठीक है, आज हम लोग इस चीज पे डिस्कशन करेंगे कि from where we are getting this idea कि electric field radial और दूसरा electric field is function of R only, ये कहाँ से ये इंफॉर्मेशन निकल के आ रहा है, ये हम लोग को आज देखना है। ठीक है, तो इसको समझने से पहले थोड़ा सा हम लोग को symmetry के बारे में डिस्कशन करना होगा। थोड़ा सा हम लोग को symmetry, what is symmetry के बारे में थोड़ा सा डिस्कशन करना पड़ेगा कि क्योंकि ये सारा information symmetry of the charge distribution से निकल के आ रहा है। हालांकि, अ, मैंने symmetry आपको पढ़ाया है, अ, जब हम लोग सेंटर ऑफ मास का डिस्कशन कर रहे थे तो मैंने आपको तीन तरह का symmetry बताया था, इन्वर्जन symmetry, रिफ्लेक्शन symmetry और वो, अ, रोटेशनल symmetry, ये तीनों symmetry बताया था। और मैंने आपको ये भी बताया था कि कैसे हम लोग symmetry of the mass distribution से सेंटर ऑफ मास का पोजीशन को प्रेडिक्ट कर सकते हैं। पता नहीं कितने लोगों ने देखा होगा वीडियो को, ठीक है, लेकिन चलो ए-, एक बार फिर से हम वो डेफिनेशन लिखवा देते हैं कि इन्वर्जन symmetry क्या होता है, रोटेशनल symmetry क्या होता है और रिफ्लेक्शन symmetry क्या होता है। एक बार फिर से थोड़ा हम आपको ब्रीफली बता देते हैं, और फिर देखेंगे कैसे हम लोग symmetry का यूज करके ये दोनों इंफॉर्मेशन लेके आते हैं, कैसे हम लोग symmetry का यूज करके ये दोनों इंफॉर्मेशन हम लोग निकालते हैं। Let's see that. ठीक है, तो उसके पहले before I go into this question let me discuss with you symmetry. थोड़ा सा symmetry के बारे में आपको ब्रीफ आइडिया देते हैं। Symmetry देखो बहुत लोग यूज करता है, हर जगह लोग symmetry symmetry यूज करते रहता है, लेकिन हमको नहीं लगता है कि 99.9% लोगों को symmetry का रियल डेफिनेशन पता होगा। खास करके मैं देखता हूँ केमिस्ट्री का लोग बहुत यूज करता है symmetry, अ, क्या ऑर्गेनिक, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में symmetry की वजह से है, तो बहुत ही, उम, वाइडली यूज टर्म है and people use it quite frequently, specially I have seen chemistry people, ठीक है, to use this word symmetry quite often, symmetry की वजह से, symmetry की वजह से, ठीक है, but I don't know whether they actually understand the definition of symmetry or not. I'm not telling for all of them, but, uh, most of them, ठीक है। तो let me, uh, give you a definition of symmetry. देखिए, uh, symmetry nature में, नेचर में symmetry तीन तरह का पाया जाता है। नेचर में तीन तरह का symmetry देखने को मिलता है। एक है इन्वर्जन symmetry, दूसरा है, uh, रोटेशनल symmetry और तीसरा है, uh, रिफ्लेक्शन symmetry. तीन तरह का symmetry हम लोग देखने को मिलता है हम लोग को। वन इज इन्वर्जन symmetry, ठीक है, हम लोग you have three types of symmetry existing in nature.
ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, देखिए काफ़ी ज़्यादा यूज होता है, मतलब इलेक्ट्रिसिटी मैटर्स में ना symmetry का बहुत हम लोग यूज करते हैं। अभी तो स्टार्टिंग है, ठीक है, आगे और भी यूज करेंगे। मैक्सवेल इक्वेशन में देखेंगे कि भाई symmetry का पूरा क्लाइमेक्स ही पहुंच जाएगा वहां पे, ठीक है, कैसे हम लोग symmetry यूज करके डिस्प्लेसमेंट करंट निकालेंगे वो सब हम लोग देखेंगे, ठीक है। तो अभी आपको डेफिनेशन दे देते हैं, और फिर symmetry देखेंगे हम लोग symmetry से कैसे वो दोनों इंफॉर्मेशन कि electric field function of r and electric field radial कैसे ये इंफॉर्मेशन निकल के आता है और कहाँ पे ये चीज़ होल्ड नहीं करेगा, कहाँ पे electric field radial नहीं होगा या कहाँ पे हम लोग ये एज्यूम नहीं कर सकते हैं कि electric field is function of r only. तो we have inversion symmetry, then we have rotational symmetry, and we have reflection symmetry. ये तीन तरह का symmetry नेचर में पाया जाता है। We have these three kind of symmetry existing in nature. Nature में ये तीन तरह के symmetry एग्जिस्ट करते हैं। समझ में आ रहा है आपको? अच्छा, अभी कुछ बताया ही नहीं, समझाएं कैसे। चलिए डेफिनेशन लिखते हैं हम लोग, ये तीनों का, तीनों का हम डेफिनेशन पहले लिखते हैं। पहला देखिए inversion symmetry. Inversion, what is inversion symmetry? Inversion symmetry क्या है? इसको कई बार लोग स्फेरिकल symmetry बोलते हैं। Physics के लोग इसको और स्फेरिकल symmetry, इसको स्फेरिकल symmetry भी बोला जाता है। स्फेरिकल symmetry सिस्टम इज, अच्छा इसका यूज देखो क्वांटम मैकेनिक्स में भी रहेगा। System is said to possess a inversion symmetry, a inversion symmetry if we draw any r vector, r vector, or, uh, let me write, if, uh, there exists a point, if there exists a point from where if we draw, if we draw any r vector, the word any is important, the word any is important, then whatever environment exists at the tip of r vector, at the tip of r vector, there whatever environment exists at the tip of uh, r vector, the same environment must prevail at the tip of minus r vector. ये डेफिनेशन एक जनरल डेफिनेशन है, हर जगह यूज कर सकते हो, चाहे वो केमिस्ट्री हो, सॉलिड स्टेट PHYSICS हो, मैकेनिक्स हो, क्वांटम मैकेनिक्स हो, इलेक्ट्रिसिटी मैटर, कहीं भी आप यूज कर सकते हो इस डेफिनेशन को, कहीं भी इस डेफिनेशन को यूज कर सकते हो। एक बिल्कुल जनरल डेफिनेशन है। अच्छा, जहाँ यूज करोगे, कहाँ यूज कर रहे हो, उस पर डिपेंड करेगा कि हम कौन से इन्वायरमेंट का बात कर रहे हैं, हम कौन से इन्वायरमेंट का बात कर रहे हैं। अगर हम लोग इसको मैकेनिक्स में यूज करेंगे तो the environment could be mass distribution. अगर इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में यूज कर रहे हैं the environment could be charge distribution. अगर इलेक्ट्रोडायनेमिक्स में यूज कर रहे हैं the environment may mean the current distribution. अगर इसको क्वांटम मैकेनिक्स में यूज कर रहे हैं the environment can mean the presence of H atom or something like that, or the, uh, presence of, uh, the potential, potential function के बात कर सकते हैं। अगर हम लोग, uh, इसको केमिस्ट्री में यूज कर रहे हैं the environment can mean the presence of C atom और H atom organic chemistry में। अच्छा, अगर इसको सॉलिड स्टेट PHYSICS में यूज कर रहा हूँ then environment can mean the presence of lattice point. ठीक है, तो डिपेंड करता है इस डेफिनेशन को तुम कहाँ यूज कर रहे हो, that will decide कि इन्वायरमेंट का मतलब क्या है, इन्वायरमेंट का मतलब क्या है। अभी तो फिलहाल हम लोग इसको इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में यूज कर रहे हैं, तो इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में the environment means what? The environment means the charge distribution, the charge distribution और the field distribution. ठीक है, environment means the charge distribution और you may have potential distribution और the field distribution. ठीक है, तो देखो डेफिनेशन क्या बोल रहा है, डेफिनेशन बोल रहा है the system is said to possess a inversion symmetry, A या एन जो भी है, an inversion symmetry if there exists a point, if there exists a point from where if we draw any r vector, then whatever environment exists at the tip of r vector, the same environment must prevail at the tip of minus r vector. जो environment r vector के टिप पे लाई कर रहा है वही environment minus r vector के टिप पे भी लाई करेगा। अगर ऐसा है तो हम कह सकते हैं कि उस सिस्टम के अंदर इन्वर्जन symmetry है। फॉर एग्जाम्पल, जो हमने लास्ट टू क्वेश्चन किया है, एक में देखो क्या था, एक में हमारा जो था यूनिफॉर्म charge distribution था, एक में यूनिफॉर्म charge distribution था, let me draw it, एक में यूनिफॉर्म charge distribution था और दूसरे में charge distribution रो से वेरी कर रहा था। एक में तो हमने लिया था कि rho is constant, C U N S T, और एक में क्या था, rho is rho naught one minus R, one minus R. आप देख सकते हो यहाँ पे एक ऐसा पॉइंट एग्जिस्ट कर रहा है, centre, centre will be that point, centre will be that point, इसको रो कांस्टेंट बाहर लिख लो। तो आप देख सकते हो कि सेंटर एक ऐसा पॉइंट है जहाँ से कोई भी आर वेक्टर ड्रॉ करो, एनी आर वेक्टर किसी भी डायरेक्शन में, जो इन्वायरमेंट, जो इन्वायरमेंट इस जगह पे लाई कर रहा है, जो इन्वायरमेंट यहाँ पे है, वही इन्वायरमेंट आपको माइनस आर वेक्टर के टिप पे भी होगा। अगर आर वेक्टर के टिप पे एक charge density having charge density rho exist कर रहा है, तो माइनस आर वेक्टर पे भी जो charge density हो वो रो ही है। अगर माइनस आर वेक्टर के टिप पे if rho is the charge density, then the same charge density exist at minus r cap also. अगर कोई आर वेक्टर ऐसे ड्रॉ करते हैं हम लोग, यहाँ पे कोई भी charge नहीं है, यहाँ पे कोई भी charge नहीं है, तो आप देखेंगे कि ये माइनस आर पे भी कोई भी charge नहीं मिलेगा, ठीक है। यानी यहाँ पे you don't have any charge, you don't have any charge over here. If you have charge over here, you have the charge over here with the same density, you have the charge over here with the same density. तो हम कह सकते हैं कि ये charge distribution के अंदर इन्वर्जन symmetry एग्जिस्ट कर रहा है, इस charge distribution के अंदर इन्वर्जन symmetry एग्जिस्ट कर रहा है। अगर यही इसके बजाय अगर आपको ऐसा दिया होता कि, अ, ये आपका बीच में पार्टीशन है और यहाँ रो है और यहाँ टू रो है, उस केस में हम ये चीज़ नहीं बोल सकते हैं, क्योंकि हम अगर यहाँ पे आर वेक्टर ड्रा करते तो यहाँ पे हमें charge, charge distribution with density rho मिलेगा और यहाँ पे charge distribution with density two rho मिलेगा। इस केस में इन्वर्जन symmetry नहीं होगा। अगर ऊपर का स्फेयर में, हेमिस्फीयर में रो है और नीचे वाले हेमिस्फीयर में टू रो है, इस केस में हम कहेंगे this, uh, charge distribution does not possess inversion symmetry. ये charge distribution के अंदर इन्वर्जन symmetry नहीं है। समझ में आ रहा है जी आपको? हम्म, what about the second one? हम्म, इसमें, इसमें भी इन्वर्जन symmetry है। आप देखिए centre will be the inversion centre, इस पॉइंट को इन्वर्जन सेंटर बोलते हैं। There exist a point, this is called इसको हम लोग इन्वर्जन सेंटर बोलते हैं, call it inversion center, this point is called inversion center, ठीक है। तो आप देखिए यहाँ से भी, यहाँ से कोई आर वेक्टर ड्रॉ करो, if I draw r vector the charge density is going to be this, ठीक है। So whatever charge density you have over here, the same charge density will be at minus r cap also, क्योंकि आर का वैल्यू यहाँ पे, आर क्या है, डिस्टेंस फ्रॉम द सेंटर, यहाँ भी distance from the centre जो आर कोऑर्डिनेट वो सेम रहेगा। जो charge डेंसिटी यहाँ है वही charge डेंसिटी यहाँ है, समझ रहे ना। यहाँ पे आर क्या है, r is distance from the center, so distance from the center at the tip of r vector and distance from the center of the tip of minus r vector is same, ठीक है। जो डिस्टेंस आर वेक्टर का टिप पे, पे जो डिस्टेंस होगा सेंटर से, अब माइनस आर वेक्टर के टिप का जो डिस्टेंस होगा सेंटर से, वो दोनों सेम होगा। तो जो charge डेंसिटी यहाँ है वही charge डेंसिटी यहाँ भी है। समझ में आ रहा है आपको? अगर कोई यहाँ ऐसे ड्रॉ करे, you don't have anything on the r tip of r vector, you don't have anything at the tip of minus r vector also, you don't have anything at the tip of minus r vector also. समझ रहे हैं आप? तो इस केस में हम कह सकते हैं कि यहाँ भी इन्वर्जन symmetry है, यहाँ भी इन्वर्जन symmetry है। बात समझ में आ रहा है आपको? अगर यही मान लो आर के जगह पे आर कॉस थीटा कर देते हैं, ठीक है, उस केस में इन्वर्जन symmetry नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि अगर ये जेड एक्सिस है then this will be your theta, तो यहाँ पे charge डेंसिटी क्या है, rho naught one minus r cos theta by r. और यहाँ पे थीटा क्या होगा? अगर यहाँ पे थीटा है तो इस जगह पे एंगल क्या हो जाएगा, it would be pi minus theta. Theta is always measured with respect to positive z axis. तो यहाँ पे आर वेक्टर जो है पॉजिटिव जेड एक्सिस से अगर थीटा एंगल बना रहा है तो ये माइनस आर वेक्टर जो है पॉजिटिव जेड एक्सिस से पाई माइनस थीटा एंगल बनाएगा, क्योंकि आर वेक्टर और माइनस आर वेक्टर के बीच का एंगल तो 180 डिग्री होगा, तो ये एंगल कितना हो जाएगा, ये पाई माइनस थीटा हो जाएगा। तो यहाँ पे डेंसिटी क्या हो जाएगा, rho equal to rho naught one minus r cos, और this will be rho naught one plus r cos theta by r. ठीक, तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे अगर कॉस थीटा भी प्लेस कर दे तो उस केस में it kills the inversion symmetry, it simply kill the inversion symmetry, inversion symmetry खत्म कर देता है, right. It kills the inversion symmetry and now you no longer have inversion symmetry. अगर कॉस थीटा लगा देंगे तो इन्वर्जन symmetry नहीं होगा।
बात समझ में आ रहा है आपको? तो अगर ये कॉस थीटा नहीं है या फिर रो कांस्टेंट है, उसके से हम कह सकते हैं कि आ, वो क्या बोलते हैं, charge distribution के अंदर इन्वर्जन symmetry है। charge distribution के अंदर इन्वर्जन symmetry है। अब आप बोलेंगे कि पढ़ क्यों रहे हैं भाई, क्या मतलब है यहाँ पे इन्वर्जन symmetry सब पढ़ने का? तो अभी आएंगे उस पर हम लोग, अभी उस पर हम लोग आएंगे, पूरा वीडियो देखिए। हम देखते हैं वीडियो लोग कम देखता है, दो मिनट देखा फिर चले गया, तो वही से तो पढ़ाई नहीं होगा physics का, फिर आप सब्जेक्ट ही बदल लो, ठीक है। So you must see the complete video, you must understand the concept. Concept समझिए, खाली सवाल लगाने से तो physics याद कर रहे हैं आप, ठीक है। केवल सवाल अगर कर रहे हैं, मतलब कई आजकल ट्रेंड हो गया है कि केवल सवाल ही कर रहा है लोग, फिर कोई भी टॉपिक शुरू किया सवाल करना चालू कर दिया। और एक कॉन्सेप्ट बना लो भाई, ठीक है। कॉन्सेप्ट बनाओगे, थोड़ा थ्योरी पढ़ो, थोड़ा समझो चीज़ों को, उसके बाद ही आप सवाल लगाने से फायदा होगा ना। तो सवाल खाली टाइप ऑफ क्वेश्चन रटने से थोड़ी कुछ होगा। टाइप ऑफ क्वेश्चन खाली रट लेंगे तो उससे नहीं बात बनेगा, बात समझ रहे हैं ना। तो इसलिए सवाल करने से पहले बढ़िया से थोड़ा थ्योरी समझिए, टाइम दीजिए। जल्दबाजी में physics नहीं होगा, जल्दबाजी में सोचेंगे हम physics कर ले तो नहीं होगा, ठीक है। और एक चीज़ और बता दें आपको, आप लोग ग्रेजुएट, देखो ये चैनल जो है ग्रेजुएट लोगों के लिए है, तो ग्रेजुएट लोगों के लिए सिर्फ एग्ज़ाम क्वालिफाई करना, आपको physics आगे भी कंटिन्यू करना है। जो IIT JEE दे रहा है, चलो वो physics आगे उतना पढ़ेगा नहीं पढ़ा, हालांकि उसको भी जरूरत पड़ता है, लेकिन जो ग्रेजुएशन में बच्चे हैं वो आगे चल के जो भी करियर ऑप्शन चूज करेंगे उससे physics का उनको नीड होगा, ठीक है। और वहाँ पे फिर शॉर्टकट्स और ये सब नहीं काम आएगा, ठीक है। तो थोड़ा सा ठहर के physics पढ़ने का कोशिश कीजिए। ओके, आगे चलते हैं, ठीक है। तो, अ, नेक्स्ट symmetry देखते हैं। हाँ, next is rotational symmetry. Rotational symmetry, next symmetry rotational symmetry. इसका भी डेफिनेशन लिख देते हैं। अच्छा, इन्वर्जन symmetry को स्फेरिकल symmetry बोलते हैं। Physics में ज्यादा यही वर्ड ही होता है, स्फेरिकल symmetry. मैथ्स का लोग rotational sorry inversion symmetry use करता है, ठीक है। रोटेशनल symmetry देखिए, a system is said to possess a rotational symmetry if there exists a line from where if we draw any r vector, any r vector perpendicular to the line, then, uh, whatever environment exists at the tip of r vector, the same environment prevails at the tip of minus r vector. Must prevail, must prevail. ठीक है, देखो क्या लिखे हैं। A system is said to possess a rotational symmetry if there exists a line from where if we draw any r vector perpendicular to the line, then whatever environment exists at the tip of r vector, the same environment must be at the tip of minus r vector. तो कि यहाँ पे जो लिखा है, कह रहा है कि एक सिस्टम, कोई सिस्टम है, इस सिस्टम में रोटेशनल symmetry होगा अगर if there exists a line, there exists a line from where if we draw any r vector perpendicular to the line. देखो वहां पे नहीं था कंडीशन ये, यहाँ पे उस लाइन से परपेंडिकुलर कोई r vector ड्रा करते हैं, जो इन्वायरमेंट r vector के टिप पे होगा, अगर वही इन्वायरमेंट माइनस आर वेक्टर के टिप पे भी है, उस केस में हम बोलेंगे कि इसके अंदर इन्वर्जन symmetry है। फॉर एग्जाम्पल मान लो कोई हेमिस्फेयर दिया हुआ है और हेमिस्फेयर में रो इज कांस्टेंट, ठीक है। अब इस केस में देखो इन्वर्जन symmetry तो नहीं है, क्योंकि ऐसा कोई भी पॉइंट एग्जिस्ट नहीं करेगा जहां से कोई भी आर वेक्टर ड्रॉ करें, जो इन्वायरमेंट आर वेक्टर के टिप पे है वही इन्वायरमेंट माइनस आर वेक्टर के टिप पे है, ऐसा कोई पॉइंट एग्जिस्ट नहीं कर रहा है, ठीक है। कोई आप में से कहेगा कि अच्छा इसमें अगर ऐसे लाइन ड्रॉ कर दें तो यहाँ पे अगर कोई आर वेक्टर ड्रॉ करते हैं, जो इन्वायरमेंट यहाँ है वही इन्वायरमेंट माइनस आर वेक्टर के टिप पे भी है, ठीक है, यहाँ होल्ड कर रहा है, लेकिन it won't hold good for this R vector. यहाँ पे कोई charge नहीं है बट यहाँ पे charge आपको मिल जाएगा। तो इन्वर्जन symmetry में ये आर वेक्टर किसी भी डायरेक्शन में ड्रा हो सकता है, ये आर वेक्टर किसी भी डायरेक्शन में ड्रा हो सकता है और हर आर वेक्टर के लिए होल्ड करना चाहिए। If you draw any r vector, if you come across a single r vector जहां जिसके टिप पे इन्वायरमेंट और उसके माइनस आर वेक्टर के टिप पे अलग-अलग है, तो इन्वर्जन symmetry नहीं होगा। क्या बोले फिर से सुनिए, जो इन्वर्जन symmetry में था वहाँ पे लिखा था कि there must exist a point from where if I any r vector, किसी भी डायरेक्शन में आर वेक्टर ड्रॉ कर रहे हैं, जो इन्वायरमेंट आर वेक्टर के टिप पे है वही इन्वायरमेंट माइनस आर वेक्टर के टिप पे भी होना चाहिए। तो सिर्फ एक दो आर वेक्टर आप दिखा देंगे और कहेंगे इन्वर्जन symmetry है, ऐसा नहीं है। The definition must hold good for any r vector which we draw from that fix point, जिसको इन्वर्जन सेंटर बोलते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे इन्वर्जन symmetry नहीं है, लेकिन रोटेशनल symmetry है। यहाँ पे एक ऐसा लाइन एग्जिस्ट कर रहा है, ये ब्लू वाला लाइन फिर से इसको ड्रा करते हैं। यहाँ पे अगर आप हेमिस्फेयर लेते हैं और हेमिस्फेयर पे charge डेंसिटी रो है, तो आप देख सकते हो यहाँ पे एक लाइन ऐसा एग्जिस्ट करता है जहाँ से कोई भी आर वेक्टर परपेंडिकुलर डायरेक्शन में ड्रॉ करते हैं, जो इन्वायरमेंट यहाँ पे है वही charge distribution यहाँ पे है। यहाँ इन्वायरमेंट क्या है? Environment is the charge distribution basically. Environment is the charge distribution, basically it is charge distribution. यहाँ पे इन्वायरमेंट जो है वो charge distribution है। समझ में आ रहा है चीज आपको? Whatever environment prevails at the tip of r vector, the same environment exists at the tip of minus r vector. तो इसके अंदर इन्वर्जन symmetry तो नहीं है, लेकिन इसके अंदर रोटेशनल symmetry है। ठीक है, इसके अंदर रोटेशनल symmetry, इन्वर्जन symmetry नहीं है, लेकिन इसके अंदर रोटेशनल symmetry है। अच्छा, रोटेशनल symmetry को सिलिंड्रिकल symmetry ही बोला जाता है। रोटेशनल symmetry को सिलिंड्रिकल symmetry भी कहते हैं। ठीक है, अच्छा, पीछे भी केस जो हमने लिया था, देखो यहाँ पे ये लिया था रो और टू रो। रो और टू रो पुट करने से क्या था, इन्वर्जन symmetry खत्म हो जा रहा था, इन्वर्जन symmetry खत्म हो जा रहा था। ठीक है, लेकिन इसके अंदर अगर रो और टू रो लेते हैं तो इसके अंदर रोटेशनल symmetry फिर भी रहेगा, इन्वर्जन symmetry नहीं रहेगा, लेकिन इसके अंदर रोटेशनल symmetry रहेगा, इसके अंदर रोटेशनल symmetry रहेगा। आप देखो एक ऐसा लाइन हम लोग ड्रा कर सकते हैं जहां पे कोई भी आर वेक्टर ड्रा किया है perpendicular to this line, then there must exist a minus r. तो माइनस आर वेक्टर जो इन्वायरमेंट यहाँ है रो, वही इन्वायरमेंट यहाँ भी एग्जिस्ट करेगा। देखो रो और टू रो कर दिया था तो इसके अंदर इन्वर्जन symmetry खत्म हो गया था, लेकिन इसमें रोटेशनल symmetry फिर भी रहेगा, क्योंकि ऐसा एक लाइन हम लोग ड्रा कर सकते हैं जहां से एक अगर आर वेक्टर परपेंडिकुलर to the line draw करें, जो इन्वायरमेंट आर वेक्टर के टिप पे है वही इन्वायरमेंट माइनस आर वेक्टर के टिप पे भी होगा। ऐसा एक हम लोग लाइन ड्रा कर सकते हैं, we can draw such a line, ऐसा एक लाइन हम लोग यहाँ ड्रा कर सकते हैं। तो इसके अंदर इन्वर्जन symmetry तो नहीं है, लेकिन रोटेशनल symmetry है। उसी तरीके से अगर यहाँ पे कॉस थीटा कर दो, आपका इन्वर्जन symmetry खत्म हो गया था, आपका इन्वर्जन symmetry खत्म हो गया था, लेकिन रोटेशनल symmetry फिर भी है, लेकिन रोटेशनल symmetry फिर भी है। दूसरा कलर लेते हैं पेन का, रुको देखो, अगर कोई आर वेक्टर ऐसे ड्रा किया हमने, जो आपका रो यहाँ पे, रो यहाँ पे क्या है, अगर मान लो ये थीटा है तो rho will be rho naught one minus r cos theta by r. तो अगर माइनस आर वेक्टर ड्रॉ करोगे आप, माइनस आर वेक्टर ड्रॉ करोगे तो आप देखोगे यहाँ पे डिस्टेंस और ये एंगल यहाँ पे थीटा, तो ये भी एंगल थीटा ही रहेगा, यानी यहाँ पे भी जो आपका रो रहेगा वो आपका यही रहेगा, बराबर। तो कॉस थीटा पुट करने से क्या हो रहा था, आपका इन्वर्जन symmetry खत्म हो गया था, लेकिन रोटेशनल symmetry अभी भी रहेगा, रोटेशनल symmetry अभी भी रहेगा। बात समझ में आ रहा है आपको? ठीक है। तो हम लोग देख रहे हैं कि यहाँ पे इन्वर्जन symmetry नहीं है, लेकिन रोटेशनल symmetry फिर भी एग्जिस्ट कर रहा है। रोटेशनल symmetry का ये भी एग्जाम्पल था। अगर हेमिस्फीयर देता है तो हेमिस्फीयर के अंदर इन्वर्जन symmetry नहीं है, लेकिन रोटेशनल symmetry है, रोटेशनल symmetry इसमें है। ठीक, ओके। तीसरा symmetry देख लेते हैं, फिर थोड़ा सा, अ, तीनों को कंपेयर करेंगे। We have another kind of symmetry, that is reflection symmetry. That is reflection symmetry. Reflection symmetry. देखिए रिफ्लेक्शन symmetry में, in the reflection symmetry, uh, let's say definition. A system is said to possess the reflection symmetry if there exists a plane from where if we draw any r vector perpendicular to the, from where if we draw any r vector perpendicular to the plane, whatever environment exists at the tip of r vector, the same environment prevails at the tip of minus r vector. देखो रिफ्लेक्शन symmetry में, इन्वर्जन symmetry में इन्वर्जन सेंटर था, रोटेशनल symmetry में लाइन था। There was, there was existing a line from where if I, I was drawing any r vector, whatever environment prevailed at the tip of r vector, the same environment prevails at the tip of minus r vector. Reflection symmetry में एक ऐसा प्लेन होगा जहां से कोई भी r vector perpendicular to the plane draw करें, जो इन्वायरमेंट आपका आर वेक्टर के टिप पे होगा वही इन्वायरमेंट माइनस आर वेक्टर के टिप पे भी होगा। ये वाला केस यूजुअली आपको जो इलेक्ट्रो, इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म में जो केसेस आएंगे वो बेसिकली इन्वर्जन और रोटेशनल symmetry का ज़्यादा यूज होगा, इसका कम यूज होगा, इसका कम यूज होगा। इसका यूज सॉलिड स्टेट physics में बहुत होता है, इसका यूज सॉलिड स्टेट physics में बहुत होता है। जैसे मान लो आपको क्यूबॉइड दे दिया जिसमें charge density रो है, ठीक है, ठीक है, आप देख सकते हो अगर rho is the charge density, rho is the charge density, then, uh, I can draw a plane, बिल्कुल मिड में एक ऐसा प्लेन ड्रॉ कर सकते हैं such that if I draw any r vector, whatever environment you have over here, the same environment you have at the tip of minus r vector, same environment you have at the tip of minus r vector. अगर ऐसा हो रहा है तो हम कहेंगे सिस्टम के अंदर रिफ्लेक्शन symmetry भी है, सिस्टम के अंदर रिफ्लेक्शन symmetry एग्जिस्ट करता है, सिस्टम के अंदर रिफ्लेक्शन symmetry है, ठीक है। तो ये तीन तरह का symmetry हम लोग पढ़े, inversion symmetry, inversion symmetry, rotational symmetry और reflection symmetry. Inversion symmetry, rotational symmetry और रिफ्लेक्शन symmetry, ये तीन तरह का symmetry हम लोगों ने पढ़ाई किया, ठीक। अब देखो, अब कुछ पॉइंट्स है जो समझिए, ठीक है। पहली बात क्यों पढ़ रहे हैं, अच्छा क्यों के पहले एक चीज और बता दूं मैं आपको। Inversion symmetry is the highest degree of symmetry which nature gives to any body. Inversion symmetry is the highest degree of symmetry which nature provides to any system. अगर किसी सिस्टम के अंदर इन्वर्जन symmetry है तो उस सिस्टम के अंदर रोटेशनल और रिफ्लेक्शन symmetry दोनों ही रहेगा, बट वाइस वर्सा ट्रू नहीं है। अगर किसी सिस्टम के अंदर रोटेशनल symmetry है तो वो उस सिस्टम के अंदर इन्वर्जन symmetry हो ऐसा जरूरी नहीं है। जैसे यहाँ पे रोटेशनल symmetry है लेकिन यहाँ इन्वर्जन symmetry नहीं है, रोटेशनल symmetry है लेकिन यहाँ पे इन्वर्जन symmetry नहीं है। लेकिन यही अगर स्फीयर ड्रा कर लें हम लोग with charge density rho equals to constant, अब यहाँ पे आपका it has got all kind of symmetry. Here you have all kind of symmetry. You have rota-, uh, inversion symmetry, you have rotational symmetry, you have reflection symmetry also. यहाँ पे इन्वर्जन symmetry है, आप देख सकते हैं यहाँ पे कहीं भी सेंटर से कोई भी लाइन ड्रा कर दीजिए, आर वेक्टर ड्रा कीजिए, जो इन्वायरमेंट यहाँ है वही माइनस आर वेक्टर के टिप पे भी है। तो जिस सिस्टम के अंदर इन्वर्जन symmetry होगा उस सिस्टम के अंदर रोटेशनल symmetry भी होगा, उसके अंदर रिफ्लेक्शन symmetry भी होगा, उसके अंदर रिफ्लेक्शन symmetry भी होगा। लेकिन vice versa is not true. अगर रोटेशनल symmetry है तो इन्वर्जन symmetry हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है। सेम चीज हम लोग रिफ्लेक्शन और रोटेशन के लिए बोल सकते हैं। अगर सिस्टम के अंदर रोटेशनल symmetry है तो उसके अंदर रिफ्लेक्शन symmetry भी होगा, उसके अंदर रिफ्लेक्शन symmetry भी होगा, ठीक है। लेकिन अगर किसी के अंदर रिफ्लेक्शन symmetry है तो उसके अंदर रोटेशनल symmetry हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है। इस चीज़ को थोड़ा सा हम वेन डायग्राम के फॉर्म में दिखा देते हैं। सपोज करो I can draw, uh, say something like this. You have a bigger sphere. This is set of all system which possess reflection symmetry, S1. Then inside this set you have set of system which possess rotational symmetry, ठीक है, S2. Then inside this system we have set of system where you have inversion symmetry. So set of system which has got inversion symmetry is proper subset of set of system which has got rotational symmetry, and this is proper subset of set of system which has got reflection symmetry, right? I think जो मैथमेटिक्स थोड़ा जानते होंगे, वेन डायग्राम और सेट वगैरह, उनको ये थोड़ा समझ में आ रहा होगा, ठीक है। नहीं आ रहा तो फिर भी चलेगा, ठीक है, नहीं आ रहा तब भी चलेगा, ठीक है। ये mathematical way of representing such thing है। अब big question, what is that big question? Big question is why we are studying this? क्यों पढ़ रहे हैं, क्यों इतना मगजमारी कर रहे हैं हम लोग, बताइए, क्यों इतना हम लोग दिमाग को पेन दे रहे हैं, क्यों पढ़ रहे हैं बिना मतलब का? तो देखो ना हम पढ़ाएँगे ना पढ़ना चाहेंगे, ठीक है। तो जरूर इसका कोई बहुत इम्पोर्टेंस है, तभी हम लोग पढ़ रहे हैं, तभी हम लोग इसको स्टडी कर रहे हैं, ठीक है। तो देखिए क्यों स्टडी कर रहे हैं, स्टडी इसलिए कर रहे हैं कि कुछ देखो फिजिक्स में अनरिटन लॉज है, कुछ फिजिक्स में unwritten laws, there are some unwritten laws in physics, there are some some unwritten laws in physics, जिसको फिलॉसफी बोला जाता है। We have some philosophies in, uh, physics. That is, one such unwritten law is whatever environment, sorry, whatever symmetry, uh, whatever symmetry is possessed by a cause, the same symmetry exists in its effect. Cause effect क्या होता है, इस पे एक हम लोग लीनियर सिस्टम पर डिस्कशन किए थे, तो लीनियर सिस्टम में बहुत डिटेल में हमने आपको बताया what is cause and what is effect. Physics में फिजिकल क्वांटिटीज को भी classify them into cause and effect. जैसे हम लोग बोलते हैं ना, if there is smoke there is a fire, और sorry, if there is smoke there is a fire, yes, if there is smoke there is a fire. तो स्मोक क्या है? इफेक्ट है। फायर क्या है? कॉज है। फायर क्या है? कॉज है। जैसे हम लोग न्यूटन सेकंड लॉ लिखते हैं, force equal to mass into acceleration. Acceleration क्या है? इफेक्ट है। फोर्स क्या है? कॉज है। फोर्स क्या है? कॉज है। Electric field क्या है? इफेक्ट है। Charge distribution क्या है? कॉज है। Charge is the cause, electric static charges that is cause and the field is effect, field is effect. तो अनरिटन लॉ ये बोल रहा है कि जिस तरह का symmetry तुमको कॉज में मिलेगा, बिल्कुल वही symmetry आपको इफेक्ट में भी दिखेगा, बिल्कुल वही symmetry आपको इफेक्ट में भी दिखेगा। ये इसलिए सही होता है क्योंकि जो symmetry है, it is not the property of cause and effect. Symmetry cause और इफेक्ट का प्रॉपर्टी नहीं है, ये सिस्टम का प्रॉपर्टी होता है। अगर सिस्टम के अंदर इन्वर्जन symmetry है तो सिस्टम के हर फिजिकल एट्रीब्यूट के अंदर वो इन्वर्जन symmetry देखने को मिलेगा। Because symmetry जो है किसी कॉज और इफेक्ट का सोल प्रॉपर्टी नहीं है। अगर सिस्टम के अंदर, सिस्टम के कॉज के अंदर इन्वर्जन symmetry दिख रहा है, इसका मतलब है कि सिस्टम के अंदर इन्वर्जन symmetry है। और अगर सिस्टम के अंदर इन्वर्जन symmetry होगा तो उससे एसोसिएटेड जितने भी फिजिकल एट्रीब्यूट्स होंगे उन सभी के अंदर इन्वर्जन symmetry देखने को मिलेगा। तो हम लोग यहाँ से क्या कंक्लूड कर रहे हैं कि अगर charge distribution के अंदर इन्वर्जन symmetry होगा, अगर charge distribution के अंदर इन्वर्जन symmetry होगा तो इसका मतलब है पूरा इलेक्ट्रोस्टैटिक सिस्टम, जो पूरा जो सिस्टम है उसके अंदर इन्वर्जन symmetry है, और अगर पूरे सिस्टम ऑफ charges के अंदर इन्वर्जन symmetry है, इसका मतलब उससे एसोसिएटेड जितने भी फिजिकल क्वांटिटी है like electric field, electrostatic potential, उन सभी के अंदर आपको इन्वर्जन symmetry देखने को मिलेगा। ठीक, उन सभी के अंदर आपको इन्वर्जन symmetry देखने को मिलेगा। इसका मतलब यह हुआ कि अगर आपको स्फेरिकल charge distribution दिया हुआ है और यहाँ लिखा है कि रो इज कांस्टेंट, तो यहाँ से हम लोग क्या निष्कर्ष निकाले कि इस charge distribution के अंदर इन्वर्जन symmetry है। अगर charge distribution के अंदर इन्वर्जन symmetry हो, क्योंकि देखो इसके अंदर इन्वर्जन symmetry है, क्योंकि अगर सेंटर से कोई भी आर वेक्टर ड्रॉ करते हैं, जो charge distribution आर वेक्टर के टिप पे है वही माइनस आर वेक्टर के टिप पे भी है। इसका मतलब ये है कि ये जो इन्वर्जन symmetry पूरे सिस्टम के अंदर है, क्योंकि charge डेंसिटी से हम लोग charge distribution के अंदर इन्वर्जन symmetry निकाल लिया, यानी इस पूरे सिस्टम में इन्वर्जन symmetry होगा, उस पूरे सिस्टम में इन्वर्जन symmetry होगा। इसका मतलब ये है कि जो associated other physical quantity like electric field, potential, उन सभी के अंदर इन्वर्जन symmetry देखने को मिलेगा। इसका मतलब ये हो गया कि अगर कोई भी आर वेक्टर ड्रॉ किया तो जो electric field आपको इस जगह मिलेगा वही electric field आपको इस जगह भी मिलेगा, माइनस आर वेक्टर के टिप पे भी वही electric field आपको यहां भी देखने को मिलेगा। जो पोटेंशियल पोटेंशियल इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल यहां मिलेगा वही पोटेंशियल आपको यहां भी मिलेगा। ठीक है, तो हम लोग देख रहे थे कि अगर रो कांस्टेंट है या सिर्फ आर का फंक्शन है, इन दोनों ही केस में हमारा इन्वर्जन symmetry एग्जिस्ट कर रहा था। इसका मतलब ये होगा कि जो electric field होगा वो भी या तो कांस्टेंट होगा या फंक्शन ऑफ आर होगा, वो फंक्शन ऑफ थीटा नहीं होगा, क्योंकि फंक्शन ऑफ थीटा होने से वो इलेक्ट्रोस्टैटिक जो field है उसके अंदर फिर इन्वर्जन symmetry नहीं रह जाएगा। यानी अगर charge distribution के अंदर इन्वर्जन symmetry है तो field distribution, potential distribution के अंदर भी इन्वर्जन symmetry मिलेगा। इसका मतलब यह है कि हम लोग देख रहे हैं कि रो जब कांस्टेंट है और आर का फंक्शन है, ठीक है, उस केस में हम लोग देख रहे थे कि इन्वर्जन symmetry एग्जिस्ट कर रहा था। इसका मतलब यह है कि जो electric field निकल के आएगा उसके अंदर भी इन्वर्जन symmetry होगा। जो symmetry कॉज के अंदर होगा वही symmetry इफेक्ट के अंदर होगा। यानी electric field या तो कांस्टेंट होगा या आर का फंक्शन होगा, वो थीटा का फंक्शन नहीं होगा। It will be function of r only, it will be function of r only. यहां से क्लियरली हम लोग समझ सकते हैं, यहां से हम लोग क्लियरली समझ सकते हैं कि electric field सिर्फ आर का फंक्शन होगा, थीटा का फंक्शन नहीं होगा। तो आप समझ पा रहे हैं कैसे charge का symmetry से हम लोग ये कंक्लूड कर रहे हैं कि field जो है सिर्फ आर का फंक्शन होगा, field सिर्फ आर का फंक्शन होगा, field सिर्फ आर का फंक्शन होगा। अच्छा, यहीं से हम लोग ये भी कंक्लूड कर सकते हैं कि field रेडियल होगा। ये दोनों स्टेटमेंट अलग-अलग नहीं है। If I say electric field is function of r only, that simply means कि electric field रेडियल होगा। That simply means कि electric field रेडियल होगा। देखो कैसे होगा, समझो इस चीज को। ये तो हम लोग निकल गया हम लोग का electric field is function of r, sorry function of r only, ठीक, आर ओनली। अब एक चीज समझो, हम लोग electric field को electric field lines के टर्म्स में रिप्रेजेंट करते हैं। अब electric field का जो इंटेंसिटी है, जो magnitude है, वो डिपेंड करता है electric field lines का स्पेसिंग क्या है। अगर electric field lines close close होगा यानी electric field वहां पे हाई है। Electric field lines अगर वाइडली स्पेस्ड है यानी electric field वहां पे लो है। अगर electric field 10 पॉइंट है, दसों पॉइंट पे electric field सेम है, यानी उन पॉइंट्स पे जो electric field lines का स्पेसिंग होगा वो भी यूनिफॉर्म होगा। बात समझो क्या बोल रहा है। जैसे हमने यूनिफॉर्म electric field को ऐसे रिप्रेजेंट करते हैं, इक्वी स्पेस पैरेलल लाइंस। हम लोग ये देखते ही समझ जाते हैं electric field जो है कांस्टेंट है, हर जगह कांस्टेंट है। अगर हम लोग ऐसे है electric field तो हम कह सकते हैं कि पॉइंट ए पे और पॉइंट बी पे electric field सेम नहीं है। क्यों? क्योंकि पॉइंट ए पे electric field लाइन ज्यादा स्पेस्ड है और पॉइंट बी पे electric field थोड़ा क्लोजर है। ठीक, इस चीज का हम लोग यूज करेंगे। देखो हम लोग के पास इंफॉर्मेशन क्या है, electric field is, is function of r only. अब यहां से हम लोग को प्रूव करना है the field is radial, the field is radial. देखो यहां समझो, आपको क्या दिया हुआ है, आपको स्फेरिकल charge distribution दिया हुआ है, आपको स्फेरिकल charge distribution दिया हुआ है। ठीक, अब यहां से हमको प्रूफ करना है कि field इस केस में रेडियल होगा। इसका ये भी एक क्वेश्चन था ना हम लोग का। ठीक है, अब एक चीज समझो, हमने कहा field is function of r only, electric field is function of r only. Electric field जो है सिर्फ आर का फंक्शन है, electric field is function of r only. इसका मतलब ये है कि अगर कोई हम मान लो कि इस टाइप का स्फेयर ड्रॉ करें, ऐसे एक स्फेयर ड्रॉ किया इस टाइप का, आ, चलो ठीक है, I have drawn a sphere. अब अगर ये आपका charge distribution का कैपिटल आर था, एक स्फेयर ड्रॉ किया स्मॉल आर का। अब चूंकि electric field आर का फंक्शन है, इसका मतलब ये है कि हर पॉइंट पे electric field सेम होगा, हर पॉइंट पे electric field सेम होगा। इसका मतलब है कि हर पॉइंट पे electric field सेम होगा, यानी इन पॉइंट्स पे जो electric field lines होगा उनके बीच में जो स्पेसिंग होगा वो सेम होना चाहिए। हर पॉइंट पे जो फील्ड लाइंस के बीच का स्पेसिंग है वो सेम होना चाहिए। जो field, electric field lines यहाँ पे ड्रॉ होगा इन पॉइंट्स के आसपास, इस पॉइंट्स के नेबरहुड में जो electric field lines होंगे उन electric field lines के बीच का स्पेसिंग सेम होना चाहिए। अब बीच का स्पेसिंग सेम रखते हुए दो ही तरह का फील्ड लाइन ड्रॉ हो सकता है।
दो ही तरह का electric field lines draw हो सकता है such that the field spacing remains same, such that the field spacing remains same. एक तो electric field लाइन कुछ इस टाइप का हो सकता है, गोल ऐसे इस टाइप का, चलो हाथ से ड्रा कर देते हैं, ठीक है। एक तो electric field lines कुछ इस टाइप का हो सकता है, इस टाइप का, such that the spacing remains same, ठीक है। एक तो इस टाइप का electric field lines हो सकता है, और दूसरा जो electric field lines draw हो सकता है वो कुछ ऐसा ड्रॉ हो सकता है, इस टाइप का, रेडियल टाइप का। तब भी हम कह सकते हैं ये स्पेसिंग सेम है, नहीं ये स्पेसिंग सेम है, इस टाइप का ड्रॉ कर सकते हैं। अब ये जो गोल वाला जो फील्ड लाइन है, this is ruled out, ये हम लोग देखेंगे बाद में, ये हम लोग देखेंगे कि ये जो electrostatic field lines, electrostatic field lines cannot form a closed loop, ये देखेंगे हम लोग बाद में, एक ये डिस्कस करेंगे कि electrostatic field lines close loop नहीं बना सकता है। यानी एक जो ये ऑप्शन था ये रूल्ड आउट है, तो दूसरा ऑप्शन क्या है, ये जो बैंगनी रंग का है वैसा फील्ड लाइन बनेगा, रेडियल बनेगा। क्योंकि अगर ये आप सेटिस्फाई करवाना चाहते हो तो उस केस में दो ही तरह का फील्ड लाइन पॉसिबल है कि स्पेसिंग फील्ड लाइंस के बीच में सेम हो, इसको होल्ड करवाते हुए दो ही तरह का फील्ड लाइन पॉसिबल है, या तो फील्ड लाइन सर्कुलर हो, ठीक है, और सच that कि spacing between the two field lines at the around these points are same, या electric field radial, ठीक है, या तो electric field radial, ऐसा हो सकता है। तो जो गोल वाला है, जो क्लोज लूप बना रहा है, वो रूल्ड आउट है, वो आगे चल के एक पढ़ेंगे हम लोग, del cross E is zero, और इस फॉर्म में पढ़ेंगे E dot D L over a close loop is zero, यहाँ से रूल्ड आउट है। So the only possibility which remains is E is radial, E is radial, E is radial. तो यहाँ से ये चीज निकल के आ रहा है। इनफैक्ट अगर आप ये बोलते हो E is radial, वहाँ से ये भी निकल के आ जाएगा। अगर कोई कहे E is radial, ये तो हुआ कि यहाँ से हम लोग कंक्लूड कर रहे हैं कि E is radial, But it is vice versa also. If somebody says E is radial, then from there I can immediately conclude कि E is a function of R only. From there I can immediately conclude that E is a function of R only. See how? देखिए ये आपको स्फीयर दिया हुआ है, this is, and I say E is radial, E is radial, this is the electric field. तो यहां से इमीडिएटली हम लोग कंक्लूड कर सकते हैं, from here I can immediately conclude कि E is radial. How? If I draw, if I draw any, if I draw say any sphere of radius r, then I can immediately see that the electric field line spacing around the vicinity of any point on this sphere is same. Sphere के हर पॉइंट पे जो फील्ड लाइन का स्पेसिंग है वो सेम है। अगर फील्ड रेडियल है उस केस में अगर कोई भी स्फीयर ड्रॉ करते हैं तो electric field line के स्पेसिंग जो है वो सेम है, यानी electric field इस पूरे स्फीयर पे कांस्टेंट है, इस पूरे स्फीयर पे कांस्टेंट है, यानी इस पूरे स्फीयर पे क्या कांस्टेंट है? आर कांस्टेंट है, थीटा और फाई वेरी कर रहा है, इसका मतलब है ई जो है थीटा और फाई का फंक्शन नहीं है, ठीक है, ई जो है थीटा और फाई का फंक्शन नहीं है, क्योंकि ये स्फीयर एक लिया, स्फीयर पे आर कांस्टेंट और थीटा और फाई तो वेरी कर रहा है, but we see that electric field is same everywhere. Why? Because the spacing remains same, यानी electric field is constant on this sphere of radius small r, that means E is not a function of theta and phi. Now E is a function of r. Why? Because if I take another sphere, then I can say electric field is same each and every point, but electric field on this sphere, electric field on this sphere is not same. Why? Because the spacing over here is less, spacing over here is more. यहाँ पे स्पेसिंग कम है, यहाँ पे स्पेसिंग ज़्यादा है, यानी इस स्फीयर फील्ड स्ट्रांग है, इस स्फीयर फील्ड वीक है, यानी इसका मतलब electric field are का फंक्शन है, electric field are का फंक्शन है, और सिर्फ आर का ही फंक्शन है, थीटा और फाई का फंक्शन नहीं है। अगर थीटा और फाई का फंक्शन होता तो इस स्फीयर पे electric field हर पॉइंट पे सेम नहीं होता। तो आप समझ रहे हैं, यहां से यह भी कंक्लूड हो रहा है कि if electric field is radial, that simply means कि electric field is function of r only. So both statement are, uh, give way to each other. दोनों स्टेटमेंट इक्विवेलेंट है, both the statements are equivalent. Both statements, one is E is radial, and second E is function of R only are equivalent. Both the statements are equivalent. ठीक है, दोनों ही स्टेटमेंट इक्विवेलेंट है। So do you understand the, uh, you understand this, uh, uh, importance of symmetry in, uh, predicting the form of function which E and V can possess? Electric field potential किस टाइप का फंक्शन होगा, इसको प्रेडिक्ट करने में काफ़ी हेल्प मिलता है। Same is true for rotational symmetry also. Rotational symmetry के लिए भी ये ट्रू है। रोटेशनल symmetry में देखिए, हम देखते हैं यहाँ इसमें रोटेशनल symmetry है, तो electric field और electric field और पोटेंशियल distribution में भी रोटेशनल symmetry होगा, उसमें भी कॉस थीटा टाइप का टर्म रहेगा आपका, इसमें भी थीटा टाइप टर्म रहेगा, फाई टर्म नहीं होगा, क्योंकि फाई टर्म आते ही रोटेशनल symmetry भी खत्म हो जाएगा। ठीक है, तो अगर सिर्फ थीटा है तो पोटेंशियल distribution और electric field distribution के अंदर भी थीटा वाला टर्म होगा। तो इस तरह से हम लोग, अ, देख रहे हैं कि कैसे symmetry बहुत यूजफुल चीज़ है। आपको कई सारा जैसे, अ, आपको ऑब्जेक्टिव दिया हुआ है, charge distribution दिया हुआ है, और कहा कि which of the following electric field is true, तो आप उस, उन सारे ऑप्शन को छांट सकते हैं जो इस symmetry वाला कंडीशन नहीं सेटिस्फाई करता है। So this is very important. ठीक है, ओके, तो ये वीडियो थोड़ा लंबा हो रहा है, तो let's end over here and, uh, I again tell you, you, uh, join my channel and subscribe to it, uh, subscribe, join the same thing I think. ठीक है, subscribe to it and let others also know, uh, about this channel so that they can also subscribe to it. So you are watching TVIDYA Physics and I was Vishal Devarsi. Okay, thank you very much.